नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो एक सुक्यूलेंट्स प्लांट है। इस प्लांट को हम दो तरीके से ग्रो कर सकते हैं, स्टेम से और लीफ से, जो कि मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपके पास ये प्लांट एक बार हो जाता है तो इस प्लांट से आप ढेरों प्लांट बना सकते हैं। मैंने ये प्लांट जो आप देख रहे हो आज, ये भी स्टेम से ग्रो किया प्लांट है और आज मेरे पास इतने सारे प्लांट हो गए हैं कि उनके लिए पॉट भी कम है। मैं ज़्यादातर कुछ प्लांट नर्सरी में दे आती हूँ। तो मैं किस तरीके से इसके प्लांट तैयार करती हूँ, मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी, बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, जो जितने भी हमारे सुक्यूलेंट्स प्लांट होते हैं ना, वो देखने में बहुत सुंदर होते हैं। ज़्यादा केयर की उन्हें ज़रूरत नहीं होती है, बस आप थोड़ा सा पानी का ध्यान रखेंगे तो आपका जो सुक्यूलेंट्स प्लांट है वो बहुत लंबे समय तक चलता है। जब भी ये मरेगा तो समझ लीजिए आपका ओवर वाटरिंग से ये प्लांट ख़त्म होता है। एक बार अगर आप इसे पानी नहीं देंगे तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा पानी दे देंगे तो ये प्लांट आपका नहीं बचेगा। अगर आप नर्सरी से परचेज़ करते हैं या फिर ऑनलाइन से इस प्लांट को मंगाते हैं तो आप जानते ही हैं सुक्यूलेंट्स बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली मिलते हैं। लेकिन थोड़ी सी मैं आपके साथ एक टिप शेयर करूँगी जिससे आप ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये आप छोटा सा देख रहे हैं ना, छोटे से पॉट में लगा हुआ, ये भी मैंने कटिंग से ग्रो किया था, काफ़ी बड़ा हो गया था तो मैंने इसको ऊपर से कट कर दिया, ऊपर से कट कर दिया, फिर एक नया प्लांट तैयार कर दिया। अभी क्या हो गया, इसमें से कि बहुत सारी ब्रांचेज़ें निकलना शुरू हो गई है, तो ये कुछ टाइम में बहुत ही ज़्यादा बुशी हो जाएगा और बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। जितनी ब्रांचेस होंगी ज़्यादा बड़ा होगा तो आप इनको कट करके और भी बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। क्या होता है, अगर हम थोड़ी सी केयर नहीं करते हैं, बहुत से सुक्यूलेंट्स ऐसे ऐसे होते हैं कि उस एक ही पॉट में बहुत सारे हो जाते हैं और उसमें इतना ज़्यादा ह्यूमिडिटी बन जाती है कि वो धीरे धीरे जो है प्लांट गलना शुरू हो जाता है और ख़त्म हो जाता है। उसको इसलिए थोड़ा सा अलग अलग भी करना ज़रूरी होता है। उसके नीचे से आप पत्तियाँ हटाते रहिए तो लंबे समय तक आपका सुक्यूलेंट्स आपके गार्डन में बना रहेगा। नीचे पत्तियाँ आपको नहीं छोड़नी है। ये देखिए, जो मैंने अभी कट किया था ना, कट करके मैंने इसमें लगा दिया था। जैसे ही ये प्लांट थोड़ा पुराना हो जाता है तो इसकी पत्तियाँ रेड कलर में हो जाती है, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। जब न्यू पत्तियाँ इसकी आती हैं तो ग्रीन कलर की होती है। अब देखिए ये प्लांट है, ये एक छोटी सी पत्ती से भी ग्रो हो जाता है। जो इसकी पुरानी पत्तियाँ हैं, अगर आप नई पत्ती भी नहीं लेंगे, पुरानी पत्ती लेंगे तो भी देखिए इसमें से यहाँ से बेबी प्लांट्स निकलना शुरू होते हैं। ये देखिए इसका ऑलरेडी एक छोटा सा बेबी प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ, जैसे कि आपको दिख रहा है। इसी तरह मैंने यहाँ पर बहुत सारे प्लांट इसकी तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, एक नहीं दो नहीं, कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ प्लांट इस सुक्यूलेंट के मेरे पास तैयार हो गए हैं। आपको कुछ नहीं करना होता है, बस एक छोटा सा काम करना होता है। इस तरीके से आप सुक्यूलेंट्स की पूरी नर्सरी खोल सकते हैं। आप अपने फ्रेंड्स को दे सकते हैं, आप अपने पड़ोसियों को दे सकते हैं, जिसे मर्जी चाहे आप उसे देख सकते हैं। और तो और आप अपने गार्डन को भी फुल ऑफ सुक्यूलेंट्स कर सकते हैं।
और ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है, ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है, केवल ज़रूरत होती है हल्के से मॉइस्चर की, जिससे ये प्लांट अपने आप ही आपको इतने सारे प्लांट दे देगा कि आपको मेहनत करने की ज़रूरत भी नहीं होगी। जितनी इसकी हेल्दी लीफ होगी, उतना ही आपका प्लांट हेल्दी आपको मिलेगा। जितनी वीक लीफ होगी, उतना ही प्लांट आपको कमज़ोर मिलेगा। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। छोटी सी छोटी कोई भी पत्ती लीजिए, उससे ये प्लांट तैयार हो जाता है। तो जितनी भी पुरानी मैच्योर पत्तियाँ होती हैं, उन्हें कलेक्ट कर लें। ये मेरा पुराना प्लांट है। इसी की कटिंग मैंने पहले भी लगाई है और अभी देखिए इसकी न्यू पत्ती जो है कितना लाइट कलर कलर है इसमें और देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आज मैं इसको फिर कट करूँगी। कट करने के बाद इसमें फंगिसाइड लगा दूँगी क्योंकि नीचे से और भी ब्रांचेस इसमें निकल रही हैं। नीचे से सारी पत्तियाँ रिमूव कर आप कोई भी छोटा सा पॉट लीजिए और उसमें इस तरीके से ये स्टेम लगा दीजिए तो आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। यहाँ पर इसकी मैंने अलग पत्तियाँ कर ली हैं। अब इनको मैं ग्रो करना बताऊँगी कैसे ग्रो होगा। कुछ नहीं होगा। आधा पार्ट आपको सैंड लेना है, आधा पार्ट आपको मिट्टी लेनी है। उसे अच्छे तरीके से पानी दे दीजिए और इस तरीके से सभी पत्तियों को आप रख दीजिए। ऐसी जगह रखिए जहाँ मॉइस्चर हो। देखिए, आप एक से डेढ़ महीने के बाद देखेंगे कि इसमें बहुत से प्लांट अपने आप ही निकल आए हैं। देखिए, मैंने आपको निकाल के दिखाया अभी। एक नहीं, दो नहीं फ्रेंड्स, इसमें कम से कम नौ से दस प्लांट है और ये केवल एक ही पत्ती है। ये जो रेड कलर आप देख रहे हैं ना, ये पत्ती है, काफ़ी अच्छी मैच्योर पत्ती है, जिसमें इतने सारे प्लांट्स आपको ऐसे ही मिल जाएँगे। जो सुक्यूलेंट्स प्लांट होते हैं, उन्हें खाद की भी ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, बहुत थोड़ा सा खाद उनको देना पड़ता है बस। जब आप इन प्लांट को रिपोर्ट करते हैं, तभी आप उसमें टेन से ट्वेंटी परसेंट जो है कंपोस्ट ऐड कर दीजिए, बस। काफ़ी लंबे समय तक वो उसके लिए बेस्ट रहता है। बार बार खाद देने से भी ये प्लांट जो है ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि खाद में गर्माहट होती है, जिसकी वजह से ये प्लांट जो है गर्मियों में जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। तो गर्मियों में अगर आप इन प्लांट को बचाना चाहते हैं तो खाद आप किसी भी तरीके का इन प्लांट को मत दीजिए। एक बात और फ्रेंड्स, ये प्लांट जो सुक्यूलेंट्स हैं हमारे सर्दियों में ग्रो होते हैं। इनको जो ठंडा वातावरण होता है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। गर्मियों में ये बिल्कुल भी ग्रो नहीं होते हैं। जैसे छोटे छोटे प्लांट है ना, ज़्यादा तेज़ी से अभी गर्मी होगी तो एक भी सुक्यूलेंट्स आपका नहीं बचेगा। लेकिन थोड़ा सा जो हेल्दी प्लांट होता है सुक्यूलेंट्स, वो थोड़ा सा बर्दाश्त कर लेता है और वो आसानी से सर्वाइव भी कर लेता है, गर्मी को झेल लेता है। लेकिन जितने भी आपके ये छोटे छोटे से देख रहे हैं ना, किसी पत्ती में बहुत अच्छे से ग्रोथ हुई है और किसी पत्ती में बहुत ही स्लो ग्रोथ हुई है वो। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि जितनी हेल्दी आपकी लीफ होगी, उतना ही हेल्दी प्लांट आपको देखने के लिए मिलेगा। ज़रूरी नहीं है केयर करें, आप किसी भी पॉट में इसकी पुरानी पत्तियों को रख दीजिए और भूल जाइए। जब आप गार्डनर gardening का कोई भी काम करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें बहुत सारे प्लांट्स आपके तैयार हो गए हैं। देखिए इसमें तो अभी कुछ बेबी प्लांट्स निकलने स्टार्ट हुए हैं। अब ये दो पत्तियां हैं, देखिए मैं इसको भी अलग अलग करके अभी आपको दिखा देती हूँ कि इसमें देखिए कितने सारे प्लांट्स हैं। मैं अब तो देखिए आप जब एक पत्ती से ही हमारे इतने सारे प्लांट तैयार हो जाते हैं तो क्यों नर्सरी से प्लांट लाने की ज़रूरत है। पर थोड़ा सा काम कीजिए और बहुत सारे आप अपने सुक्यूलेंट्स घर में ही तैयार कीजिए। अगर आप सुक्यूलेंट्स किसी को गिफ्ट में देते हैं तो उन्हें भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि सुक्यूलेंट्स प्लांट जो होते हैं वो सभी को अच्छे लगते हैं। बहुत छोटे से पॉट में ग्रो हो जाते हैं। बस मैं आपको यही सलाह दूंगी कि इस समय आप इनको पत्तियों से ग्रो ना करें, क्योंकि ये गर्मी में अभी नहीं चलेंगे। एक इसकी पत्ती में इतनी ज़्यादा कैपेसिटी होती है कि देखिए पत्ती बिल्कुल सूख गई है, लेकिन इसमें फिर भी चार प्लांट्स निकल रहे हैं। इसको आप मिट्टी में ऐसे ही रख देंगे तो चार प्लांट आपके तैयार हो जाएंगे। मैंने कुछ प्लांट्स शिफ्ट कर दिए हैं, कुछ प्लांट्स मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए कितने सारे प्लांट्स अभी ये मैंने अलग-अलग भी नहीं किए। अगर आप ऐसे ही एक पॉट में लगा देते हैं, एक पत्ती में जितने प्लांट निकले हैं तो वो थोड़ा सा बुशी हो जाएंगे। जब बहुत ज़्यादा बुशी हो जाते हैं तो अलग करना ज़रूरी होता है। छोटे से छोटे पॉट में लगाइए, देखिए कितने सुंदर लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव भी लगते हैं। जितना छोटा पॉट होगा उतना ही सुकुलेंट्स प्लांट उसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से आप सुकुलेंट्स तैयार कीजिए। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.